हेलो फ्रेंड्स, मैं पूजा और स्वागत है आपका मेरे चैनल Moms Babycare में। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे और आपकी pregnancy भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। आज का टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि डिलीवरी होने से पहले क्या लक्षण होते हैं जो दिखाई देते हैं। तो आज मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से बताऊंगी कि आपको डिलीवरी में कितने हफ्ते, कितने दिन या फिर कितने घंटे बचे हैं। तो ऐसे कुछ लक्षण आज मैं आपको बताऊंगी जिससे कि आप खुद ही पता कर पाएंगे कि आपकी डिलीवरी में कितना समय बचा हुआ है। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी, हेल्पफुल रहेगी आपके लिए ये वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी हिट कर लें ताकि इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो आपको देखने को मिलती रहे। तो चलिए जानते हैं, जैसे जैसे हमारा डिलीवरी टाइम नज़दीक आता है तो क्या होता है कि एक महीने पहले ही हमारे शरीर में कुछ लक्षण दिखने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि डिलीवरी के लिए हमारा शरीर पूरी तरह से तैयार होना शुरू कर देता है। साथ ही बच्चा भी अपनी पोजीशन में आने लगता है। तो पहले मैं आपको बता दूं कि जब आपकी डिलीवरी में दो से तीन हफ्ते बचे हुए हैं तो आपको क्या लक्षण नज़र आएंगे। सबसे पहला लक्षण है, जैसे अगर आपके बच्चे ने हेड डाउन पोजीशन कर लिया है तो अब आपकी डिलीवरी में पंद्रह से बीस दिन ही बचे हुए हैं, मतलब अब आपकी डिलीवरी जल्दी हो जाएगी।
आपको बस पंद्रह से बीस दिन का ही इंतज़ार करना पड़ सकता है। अगर आपके बच्चे ने हेड डाउन कर लिया है, इसके साथ ही आपके जो पेट का ऊपरी हिस्सा है वो आपको खाली खाली सा नज़र आएगा और आपके पेल्विक एरिया वर्जाइना पर बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा। फ्रेंड्स, जिनकी पहली डिलीवरी होती है वो शायद इस चीज़ को वो शायद फील ना कर पाएँ, लेकिन जिनकी ये दूसरी डिलीवरी है वो इस चीज़ को आसानी से फील कर सकती हैं। जब आपकी डिलीवरी में पंद्रह से बीस दिन बचे होते हैं तब क्या होता है कि आपकी पीठ में दर्द बढ़ सकता है, आपका आपको कंटिन्यू पीठ दर्द की समस्या हो सकती है। इसके साथ ही क्या होगा कि आपकी जो पेल्विक एरिया की मसल्स होती हैं उनमें आपको खिंचाव होना शुरू हो जाएगा, जिससे आपको कभी-कभी रुक रुक कर कॉन्ट्रैक्शन आ सकते हैं, मतलब कि बीच-बीच में आपको दर्द आ सकते हैं कुछ सेकंड के लिए। तो ऐसे में अगर आप कुछ एक्टिविटी करती हैं, जैसे अगर आप बैठी हुई हैं तो आप खड़ी हो जाती हैं, या फिर आप खड़े हैं तो आप बैठ जाती हैं, लेटे हैं तो आप बैठ जाते हैं, तो ये दर्द अपने आप ही चला जाता है। इसको फॉल्स लेबर पेन भी बोलते हैं। ये आपको आठवें महीने में या नौवें महीने की शुरुआत में आ सकते हैं। यह पेन नॉर्मल होते हैं, इनमें आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इसके साथ ही क्या होगा, जब आपकी डिलीवरी में पंद्रह से बीस दिन बचे होंगे तब आपको बार बार यूरिन आने की समस्या हो जाएगी। यह समस्या इसलिए होती है क्योंकि जब बच्चा हेड डाउन पोजीशन कर लेता है तब आपके यूरिनरी ब्लैडर पर दबाव पड़ता है, जिस वजह से आपको बार बार यूरिन जाना पड़ सकता है। अब बात करते हैं कि जब आपकी डिलीवरी में दस से बारह दिन ही बचते हैं तो आपको कैसे लक्षण नज़र आते हैं। सबसे पहला, जैसे कि आपको अभी तक सांस लेने में तकलीफ़ होती थी तो वो अब आपको नहीं होगी। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि पहले बच्चा बिल्कुल ऊपर की तरफ रहता था तो आपको सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती थी, लेकिन अब बच्चा धीरे धीरे नीचे खिसकने लगता है, नीचे की तरफ आ जाता है। इस वजह से क्या होगा, आपके पेट का ऊपरी हिस्सा बिल्कुल खाली हो जाएगा और आपको फिर सांस लेने में समस्या नहीं होगी। दूसरा लक्षण है, जैसे पहले आप थोड़ा सा भी कुछ खा लेते थे तब आपको पेट भरा भरा सा लगता था, जैसे आपने बहुत खाना खा लिया है। लेकिन अब क्या होगा, अपनी डाइट फुल ले लेंगे तब भी आपको फील नहीं होगा कि आपका पेट बहुत फुल हो गया है, भर गया है, या बहुत ज़्यादा भारीपन फील नहीं होगा। ये दिक्कत अब आपको नहीं होगी। इसके अलावा जब आपकी डिलीवरी में दस से बारह दिन बचते हैं तो कंट्रैक्शन भी आपको आते रहते हैं, मतलब कि कुछ सेकंड के लिए पेन आता है और फिर अपने आप ही सही हो जाता है। लेकिन जब आपकी डिलीवरी में दस से बारह दिन बचेंगे तो कॉन्ट्रैक्शन की टाइमिंग थोड़ी सी बढ़ सकती है। पहले आपको कुछ सेकंड के लिए आते थे, लेकिन अब थोड़ी सी इसकी जो टाइमिंग है कॉन्ट्रैक्शन की, फॉल्स लेबर पेन जिसको बोला जाता है, उसकी टाइमिंग अब बढ़ जाएगी। पहले तीस सेकंड तक के आपको पेन आते थे, लेकिन अब यह पेन आपको एक मिनट तक भी हो सकते हैं। ये दर्द आपको जैसे कि पीरियड वाला दर्द होता है वैसे ही फील हो सकते हैं। तो ये बिल्कुल नॉर्मल पेन होते हैं, इसमें आपको घबराने की ज़रूरत नहीं होती है। ये अगर आपको ज़्यादा दर्द बार बार हो रहा है, इसका मतलब यही होता है कि आपकी डिलीवरी में अब दस से बारह दिन ही बचे हुए हैं। इसके अलावा जो आपको लक्षण नज़र आएगा वो है आपका म्यूकस प्लग निकलना शुरू हो जाएगा। कई लोग ये सोच रहे होंगे कि म्यूकस प्लग क्या होता है। तो म्यूकस प्लग क्या होता है, जो बच्चेदानी के मुंह पर लगा हुआ होता है, जो बच्चे को एक से नौ महीने तक वायरल इन्फेक्शन से, बैक्टीरिया से बचाता है। तो जैसे ही आपकी डिलीवरी में दस से बारह दिन बचते हैं तो यह म्यूकस प्लग मेल्ट होके बाहर निकलने लगता है, जो कि गाढ़ा सा एक लिक्विड सा निकल सकता है। इसके साथ ही आपको ब्लड की कुछ धारियाँ सी भी नज़र आ सकती हैं। म्यूकस का कलर कभी-कभी गुलाबी, भूरा या फिर लाल रंग का भी हल्का सा हो सकता है। म्यूकस प्लग निकलने का यह मतलब बिल्कुल भी नहीं होता कि अब आपकी डिलीवरी होने वाली है। ये हर महिला में अलग होता है। हो सकता है कि म्यूकस प्लग निकलने के एक घंटे बाद ही आपको लेबर पेन आ जाए, या फिर हो सकता है कि दस से बारह दिन बाद भी आपको लेबर पेन ना आए। तो ये हर महिला में अलग-अलग सिचुएशन होती है। तो दस से बारह दिन जब आपकी डिलीवरी में बचते हैं तो बहुत ज़्यादा वाइट डिस्चार्ज भी आपको हो सकता है। इसके साथ ही क्या होगा कि आपको कुछ ना कुछ करने का मन करेगा, मतलब कुछ ना कुछ काम आप करते रहें, आपको फ्री बैठने का मन नहीं करेगा। आप पहले से बहुत ज़्यादा एक्टिव फील करेंगी अपने आप को। जब डिलीवरी में दस से बारह दिन ही बचते हैं तब आपको प्राइवेट पार्ट में दर्द हो सकता है, साथ ही आपकी जांघों में भी आपको खिंचाव महसूस हो सकता है। यह बिल्कुल नॉर्मल होता है, इसमें आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है। डिलीवरी के लिए हमारा शरीर तैयार होना शुरू हो जाता है, इसलिए यह सारे लक्षण हमें नज़र आते हैं। अब बात करते हैं कि जब आपकी डिलीवरी में पाँच से सात दिन ही बचे होते हैं तब कौन से लक्षण आपको दिखाई देंगे। सबसे पहला लक्षण है, जैसे अब आपका सोने आपको सोने में पेन होने लगेगा, सोने का मन नहीं करेगा, आपको नींद ही नहीं आएगी, पूरी रात सोने का आप ट्राई करती रहेंगी फिर भी आपको नींद नहीं आएगी, मतलब कि बेचैनी जैसा आपको फील होने लगेगा। इसके साथ ही दर्द आपको पहले से ज़्यादा बढ़ जाएगा। हो सकता है कि पीठ का दर्द इतना हो जाए कि आपसे बर्दाश्त भी ना हो सके। इसके साथ ही क्या होगा कि आपको बीच-बीच में कुछ घंटों बाद आपको मरोड़ के साथ दर्द फील हो सकता है। रीढ़ की हड्डी में भी आपको दर्द की समस्या हो सकती है और आपको कुछ खाने का मन भी नहीं करेगा, मतलब कि मन बहुत ज़्यादा ख़राब होने लगता है। अब बात करते हैं कि जब आपकी डिलीवरी में कुछ घंटे ही बचे होते हैं तब आपको कैसे लक्षण नज़र आते हैं। सबसे पहला लक्षण जो है वो है कि आपको कमर से पेट और पेट से कमर तक दर्द आएंगे, जिनका टाइम पीरियड धीरे-धीरे बढ़ता जाएगा। तो अगर आपको एक घंटे में चार बार ऐसा पेन हो रहा है तो मतलब है आपकी डिलीवरी टाइम बहुत ज़्यादा नज़दीक है, ऐसे में आपको हॉस्पिटल जाना चाहिए। दूसरा सिम्टम जो है वो आपको नज़र आएगा कि आपका वाटर लीकेज शुरू हो जाएगा, क्योंकि आपका वाटर ब्रेक हो जाता है, मतलब कि पानी की थैली फट चुकी होती है। अगर लगातार आपकी टांगों से पानी बह रहा है, पानी रुक नहीं रहा है या फिर कुछ भी आप कर रही हैं तब भी पानी रुक नहीं रहा है, कंटिन्यूसली पानी बहता ही जा रहा है, तो इस सिचुएशन में एक मिनट का भी टाइम आपको वेस्ट नहीं करना है। घर पर बैठे-बैठे वेट नहीं करना चाहिए, तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए। आपको लेबर पेन आए या फिर नहीं आए, आपको ऐसी सिचुएशन में वेट नहीं करना है। आपके लिए ये ख़तरनाक साबित हो सकता है, क्योंकि वाटर लीकेज होता है तो अंदर घर में बच्चे की पानी की कमी हो सकती है, इससे बच्चे की जान को भी खतरा हो सकता है, साथ ही बच्चे को कुछ भी इन्फेक्शन होने के चांसेस हो जाते हैं। तो ऐसे में एक मिनट भी आपको वेट नहीं करना चाहिए, तुरंत हॉस्पिटल आपको जाना चाहिए। इसके बाद तीसरा लक्षण जो है आपको नज़र आएगा वो है कि आपको लूज़ मोशन होने लगेंगे। इतने टाइम से आपको कब्ज की प्रॉब्लम, कॉन्स्टिपेशन बहुत ज़्यादा हो रहा था, लेकिन जैसे ही आपका डिलीवरी टाइम पास आएगा तो आपको बार-बार वॉशरूम जाना पड़ सकता है, क्योंकि आपको दस्त की शिकायत होने लगेगी। ऐसे में भी आपको समझ जाना चाहिए कि आपकी डिलीवरी बहुत ज़्यादा नज़दीक है, कुछ ही घंटों में आपकी डिलीवरी हो जाएगी। तो उम्मीद है कि आपके लिए यह वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा यह जानने में कि अब आपकी डिलीवरी में कितना समय और लगने वाला है, कुछ हफ्ते, कुछ दिन या फिर कुछ घंटे। तो फ्रेंड्स जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.